हेलो बच्चों, क्या हाल चाल। आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे और बहुत अच्छा होना भी चाहिए। क्यों? क्योंकि आपका बोर्ड पास आ गया है। और देखिए ये वीडियो सिर्फ उन बच्चों के लिए है जो बोर्ड एग्जाम की तैयारी में दिन रात जुटे हुए हैं। तो मान लो तो हार, ठान लो तो जीत। ये क्या बता दिए हम, आपका टैगलाइन। यही टैगलाइन आपको तब तक फॉलो करनी है जब तक कि आपका बोर्ड एग्जाम पूरी तरीके से खत्म नहीं हो जाता। हर एक पेपर को पूरे मन से देना है और आपके साथ RSP Study point दिन रात खड़ा है आपके तैयारी के लिए। और देखिए बच्चे परेशान हैं कि सर जी बहुत जल्दी यूपी बोर्ड ने डेट शीट जारी कर दिया, हम लोग सोच रहे थे मई जून में होगा, बढ़िया जाएंगे घूमेंगे टहलेंगे, लेकिन अब क्या करें 16 फरवरी को ही पेपर आ गया। अब 16 फरवरी को आ गया तो भाई देना पड़ेगा, छोड़ दिया जाएगा तो फिर 2024 में देना पड़ेगा, तो छोड़ना नहीं है, हमको पेपर देना है। और देखिए 16 फरवरी की तैयारी कैसे करें कि पंचानबे प्लस अंक प्राप्त करें, मतलब हमको 95 प्लस अगर लाना है तो हम क्या करें कि हमारा नंबर, मतलब अब भी अगर हमने थोड़ा बहुत कुछ मिस भी कर दिया है या कम पढ़ा है तब भी 90-95 नंबर तक हम कैसे रीच करें, कैसे पहुंचे, अपना बेहतरीन परसेंटेज पेपर में कैसे बनाएं, तो उसी की थोड़ी बहुत जानकारी इस वीडियो में हम आपको देंगे। लेकिन जो भी जानकारी रहेगी वो बिल्कुल ये मान के चलिए कि 100% प्रूव्ड रहेगी, ठीक है। तो देखिए पहली जानकारी क्या है, अब देखिए इसमें आपको सिर्फ 5 चीज जो कि बहुत बेहतरीन तरीके से दिया गया है उसको आपको ध्यान में रख के अपने पेपर की तैयारी इस वीडियो को देखने के बाद तुरंत हमारे चैनल पे जाके करनी शुरू कर देनी है। तो देखिए 5 मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक या पॉइंट की किस तरह से हम अब भी अपना जो है 16 फरवरी की तैयारी बेहतरीन कर लें। अब आपके सामने शुरू से वीडियो चल रहा है, आप लोग हो सकता हो पढ़ भी लिए हों, लेकिन पढ़ने से ज़्यादा ज़रूरी है समझना। तो आइए समझते हैं एक एक करके कि अब ज़्यादा पढ़ने की तरफ ना जाओ। अब ये क्या है भाई, पेपर आ रहा है, हमको ज़्यादा पढ़ना चाहिए। पढ़ना तो चाहिए, लेकिन जो पढ़े हैं अब बस उसी को हमको रिवीजन करना है और कुछ नहीं करना है। अगर कुछ छूट गया है अलग से तो उसको आप थोड़ा शॉर्ट में करके पढ़ लीजिए, बहुत ज़्यादा लॉन्ग में अगर करके पढ़ेंगे तो उसमें टाइम वेस्ट होगा। अगर टाइम वेस्ट होगा तो जो आप सोच रहे हैं उसको आप नहीं पढ़ पाएंगे। तो सबसे बढ़िया यही है कि हमको अब ज़्यादा पढ़ने की तरफ नहीं जाना है, जो भी हम पढ़ चुके हैं उसको पूरा मन लगा के पढ़ना है। दूसरा, रिवीजन करो। रिवीजन तब तक करो जब तक पेपर खत्म ना हो जाए। जब तक आपका पेपर है तब तक आपका रिवीजन दिन रात बेहतरीन तरीके से चलना चाहिए। और रिवीजन को अगर आप अपने ऐसे ही एक सतर से चलाते रहेंगे तो ये मान के चलिए कि पेपर जब आप देंगे तो रिजल्ट में आपको बहुत ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलेगा। तीसरा क्या है, मॉडल पेपर को एग्जाम सीट पर सॉल्व करो। अब ये क्या है, जैसे आप मान लीजिए भाई देखो जितने बच्चे हैं उसमें मान के चलो कि लगभग पंचानवे परसेंट बच्चे अभी तक क्वेश्चन बैंक खरीद चुके होंगे।
क्वेश्चन बैंक के अंत में तीन मॉडल पेपर आपको दिए जाते हैं। अगर मान लो कोई नहीं खरीदा है या खरीदने जा रहा है तो कोई उतना ज़रूरी क्वेश्चन बैंक नहीं है। अब तो गूगल का ज़माना है, आप गूगल करिए 2011 से लेके 21 तक, चाहे जब का भी आप मॉडल पेपर या बोर्ड का डायरेक्ट पेपर ही निकाल सकते हैं। लेकिन क्वेश्चन बैंक खरीदने से ये फ़ायदा रहती है कि पिछले साल का पूरा रिवीजन उसमें रहता है, तो वो क्या करता है, पूरा जो आने की प्रोबेबिलिटी होती है वो बढ़ा देता है। तो अगर आप मॉडल पेपर को सॉल्व कर रहे हैं तो आपका जो आंसर शीट स्कूल में दिया जाता है उस कॉपी को आप तीन चार रुपए की एक कॉपी मिलेगी, पचास साठ कॉपी खरीद लें। डेली का नियम बना लें कि हमको तीन घंटे का अगर पेपर है तो उसको हमको ढाई घंटे में ही ख़त्म करना है। क्यों? क्योंकि बोर्ड में प्रेशर रहेगा पेपर में। तो आप पेपर को जल्दी सॉल्व करने की कोशिश करें और मॉडल पेपर को आप आंसर शीट पे ही लिखने की कोशिश करें। अब हिंदी इंग्लिश के चैप्टर की क्विक समरी तैयार करो। भाई देखो, हिंदी और इंग्लिश ऐसा सब्जेक्ट है कि अगर आप इसकी क्विक समरी नहीं तैयार करेंगे, क्विक मतलब जैसे एक राजा था एक रानी थे और दोनों, अब समझ रहे हैं ना, अब कहानी खत्म हो गई। तो इस तरह से क्विक समरी आपकी होनी चाहिए कि तुरंत आप किसी भी चैप्टर को अपने दिमाग में रिकॉल कर लें, जिससे पेपर में आपको कोई दिक्कत ना हो। अंत में क्या है, प्रत्येक प्रश्न को पॉइंट वाइज सॉल्व करने की सबसे ज्यादा कोशिश करो। भाई देखो, जो कक्षा दस के बच्चे हैं उनके लिए तो ये मूल मंत्र है। क्यों? क्योंकि आपके पास अभी जो आपका एक सब्जेक्ट है सामाजिक विज्ञान या जिसे आप एसएसटी कहते हैं, तो उसमें आपको पॉइंट वाइज ही आपका लिखना है। एसएसटी में भाई हमको भी नहीं याद हो रहा था, झूठ क्यों बोले, लेकिन नंबर बहुत बढ़िया हमारा आया था। हम नंबर नहीं बताएंगे, वो आप कमेंट करेंगे पर्सनली तब बताएंगे, लेकिन अगर आप पॉइंट वाइज लिखेंगे तो बहुत बढ़िया आपका भी नंबर आ सकता है। जो हमारे कक्षा बारह के बच्चे देख रहे हैं वो खास करके बायोलॉजी और केमिस्ट्री में जितने भी उनके, जैसे बायोलॉजी है कोई फिगर बनाए उसके नीचे पॉइंट वाइज लिख दिए, केमिस्ट्री है कोई रिएक्शन दिया है उसको पूरा पॉइंट वाइज सॉल्व कर दिए। इससे क्या होता है, नंबर आपका इंक्रीज हो जाता है पॉइंट वाइज लिखने से। तो ये भी बहुत बढ़िया तरीका है। तो 16 फरवरी की तैयारी कैसे करनी है, मान लो तो हार, ठान लो तो जीत, इसी टैगलाइन के साथ वीडियो एंड करते हैं। अगर पसंद आई हो वीडियो और आपको आपके पेपर से रिलेटेड वीडियो चाहिए हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दें। उसके बाद में जो भी समस्या हो उसको आप कमेंट करें, आपका समस्या जल्द से जल्द सॉल्व होगा। तब तक के लिए ओके बाय।